माथे पे खून का टीका लगाई के बदन पे अपने कफन को सजाई के जुल्म की दुनिया में है जिसने आग लगाई खोड़े पे बैठ के आई है मुन्नी बाई खोड़े भोड़े चाद हुआ लगाई कि नहीं सर्दार हमने बिए का चपा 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 च्पा च्छान मारा लेकिन पगला डाकू का कहीं पता नहीं चला हमने तवाइप के कोटे तक छान डाले फिर भी पगला डाकू कहीं नहीं मिला फिर कहा गया पगला डाकू कहा गया धरती की कोक में जाकर समा गया या आस्मान की चादर ओड कर सो गया या फिर पानी बनकर दरिया में बै गया कहा गया कहा गया क्या मुन्नी बाई नाम की महरनी शेरनी बनकर मुझे तुराज कर रही है है हाँ सरधार मुन्नी बाई के आदमी कुट्टों की तरह तुम्हारी खुश्बू सुनते फिर रहे हैं खुश्बू तब तो वो मुझे कभी नहीं पगड़ सकती क्यूंके मेरे बदर में से हमेशा बद्बू आती है सुगा सरदार आज हमें मलिकापूर डाका डालने जाना है और उसका रास्ता काली पहारी हो करके गुजरता है सुना है मुन्नी बाई का डा वहीं कहीं है मैं तो वहीं से जाऊंगा घोड़ों की तापों से कुचल कर उसकी ठचियां उड़ा दूँगा मुन्नी बाई क्यों मेरा रास्ता रोक के ख़ड़ी है अरे मैं तो तेरा ही इंतेजार कर रही जी पगला डाकू मेरे आदमी ने तुझे सारे बिहड में ढून लिया रे अरे मैं हूँ पगला डाकू बंदूग जिससे डरती है तोग जिससे डरती है और डरती है सारे डाकू उसका नाम है पगला डाकू उन्हीं भाई मेरा रास्ता रोक कर तूने खुद अपने आपको मौत की भट्टी में जो का है मौत की भट्टी में तू मैं तुझनडा करतेंगी और जाद्था खुद तो तेरी नाक में डंडा करतेंगी जिसने तुझे खाग में मिलाने की कौस्पम खाई है देख तेरी चाने डश्मान दाकू मुन्नी बाई आई है एक छोटी सी लड़की मुन्नी से मुन्नी बाई बन गई लड़की से लड़ाकू बन गई जो कभी मौम थी आज मौत का लोहा बन गई मौम को मौत का लोहा बनाने वाला तो है तो याद कर तू ने कितने जुन की है मुझपर है? पर परेंगो परेंगो है आए! बहुत्ताइब परेंगो भागा तु central के घेल Servus पगला ह। कि क्या बात है सर्दार आज बहुत плат milliseव होMr हिसे करा हूँ था आज उसके हाथ में गोली मारी है तो रुखल republican उसके सीने पर को क्ली मारूगी अच्य हुआ गोली हाथ में लगी सर्दार अगर सीने पर लगी होती तो मर गये होती मन ले की बात छोड यह बता पआपक, मेरी बेती हीरा कहा है? हीरा बाइ डाका डालनेक गई है सर्दार और राधे में कहीं रुक काई धुमें उड़ा रही ओगी नाम है मेरा हीरा बाइ प्यार से लोग मुझे कहते हैं ची लगी चीषावाइ क्यां क्यों? क्योंकि जो मेरी बात नहीं मानता ना उसके में चीर के दो तुकड़े कर देती हूं रहे हिरा भाई हिरा भाई का ख़बर लाया है रहे एक लड़की ने तेरे बाप को गोली मार दी है नाम का है रहे उसका नाम है मुन्नी बाई मुन्नी बाई हम तो औरे जीवन की जड़ को जमीन से खार के पेट देंगे हम तुझे नर्क में जोग देंगे तो चिलाएगी बहुत चिलाएगी मगर ये हिरा भाई ये हिरा भाई तेरे लाश के ओपर चील बन के मन राएगी मुन्नी बाई सदार पगला डाकू की बेटी तुझे मारने आ रही है लोग कहते हैं वो मौत का दर्या है दर्या अगर वो दर्या है तो हम है समंदर और देखना ये है रे ये ज्वाला मुखी छुपा है किस के अंदर चलो सदार उसे घेर के बाँ डालते है नाई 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 ये एक नारी का नारी से तक्राओ है हम अकेले जाएंगे और उसकी लाश को ठेच के लाएंगे मुन्नी बाई मुन्नी बाई कहा छुपी है बाहर निकल बाहर निकल कमीनी देख ये हीरा बाई तेरी जीवन में मोद का अधेरा फैलाने आई है देख ये हीरा आई है तेरे बदन का चीरा करने मार निकर बुलनी बाई तीरा बाई जहां से आई है वापस चली जा चली जा नहीं तो मौत की गली में दौनना पड़ेगा और इस छोड़ी सी उंबन में कफन को ओड़ना पड़ेगा निबाई तो मुझे नहीं जानती है रह नागिन मेरे जहर से और लोमड़े मेरे मकारी से डरती है अशनी में पिछा पड़ती है ना तो तो कुटिया के मौत मरती है क्योंकि ये हीरा बाई कोई लड़की नहीं है मौत के सीटी है सीटी ये किसी एरेग एरे की नहीं बगला डाकू की बेटी है बेटी मुझे क्या करना है तुने मुन्नी बाई को ललका रहा है और ललकारने वाले को मुन्नी ने जांद से मारा है हाँ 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 औरहां। बच गई मुन्नी आज तू भी बच गई हीरा हा यहीं तो थी कहां चलिए गही डॉक्टर कवाल खान बच वेष्ущाज नंहीं प्रच ठांगे है अलए बोले पहुत है यह दाकु मुन्नी भाई और में ऑधी ठीक है आप की दाई मी भॣक रही है लगता है आपकी दाई में फ़ौर का बाल ने है क्या आप बक्ते हो डॉक्टर आदमी की आख में सूर का बाल के सो सकता है हो सकता है इंस्पेक्टर साब जब आदमी अपनी खुद की बीवी छोड़कर पराई ललक्यों के पीछे लराय तपकाता घुमे ना तो आदमी की आँख में सुहर का बाला आ सकता है खामोश दौक्टर अगर वो मुझे मिल गई तो मैं लाके आपके वले कर दूँगा एक लाक रुबे खड़ा कर खड़ा कर ले लूँगा ठीक है एक बार मुझे मुन्नी बाई से मिला दे ताकि देख के इंजेक्शन कर दूँशे लंबा और फिर मुझे मिलेंगा एक लाक एक लाक एक लाक मुन्नी बाई तू रवाब रवाज़ा चाक्ट्र तुझे एक लाक नहीं एक लाक जरूर मिलेगी बापू मैंने मुन्नी बाई को मार मार कर लाको घुशों से अधबरा कर दिया है करिब था कि मैं उसे गोली मार कर बदला ले ले थी मगर मगर पुलीस वाले धायं धायं करते हुए आए और मेरी प्यारी बतीजी को मेदाने जंग छोड़ना परा लेकिन टकला चीचा तुम्हें कैसे पता चला मेरे राज दुलारे भाई तुझे कैसे पता चला और दो चटानों में ठकला हो मुझे पता ना चले ऐसा कभी हो ही नहीं चक्ता चाचा मैं मुन्नी बाई को छोड़ूगी नहीं उसका जीना मुश्किल कर दूँगी पेटी मेरी बात मान के कुई दिन के लिए इस्थिकाने से निकला बंक कर दें वो क्यों बाप वह इस लिए के तेरा नाम पॉलीस के रिजिस्टर में नहीं है अगर मुन्नी बाई कえ बाद तेरा नाम पॉलीस के रिजिस्टर में आ गया तो पुलीस के कान खड़े हो जाएंगे कार्म खोल कर सुन लो, कुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से मुन्नी भाई को जिन्दा या मुर्दा पकड़ने का इनाम एक लाग से बढ़ा कर पांच लाग कर दिया गया है इस मजमून के पोस्ट छपा कर सब जगा लगवा दो अब देखेगा सर मुन्नी भाई बहुत जल्द पकड़ी जाएगी यह दावा तुम च्याने कितनी बार कर चुके हो लेकिन आज तक कुछ नहीं कर सके दगता है मुझे शहर से कोई हाबिल और बहुत अफिसर प्लाना पड़ेगा अरे ओ बाबू कौन है रहे तू और इन पहालों में क्या कर रहे तू मेरा नम शंकर है इंस्पेटर शंकर मैं शहर साया हूं मेरा इस घर का बहुत पुराना संबंध है मैं और मेरी दोस्त मुन्नी बाई दोनों बच्पन में यहां खेला करते थे और एक दिन तक दीर ने ऐसा तमाशा दिखाया कि सब उल्टा-पुल्टा हो गया मगर तुम कौन हो सब पता चल जाएगा पहले ठाने तो जाओ मेरा नाम इंस्पेक्टर शंकर सिंग है ओ इंस्पेक्टर शंकर सिंग मैं जानता हूं सर कि कमिश्णर साहब ने खास तोर पर आपको मुन्नी बाई को पकड़ने के लिए भेजा है तो लीजिए तर्शन कीजिए मुन्नी बाई के यह मुन्नी बाई क्या हुआ सर फोटो देखते आपको पसीने चूटने लगे कहीं ऐसा तो नहीं मुन्नी बाई को पकड़ने का आपने इरादा ही बदल दिया इंस्पेक्टर मुझे बत्तमिज दे बिलकुल पसंद नहीं और तुम यह बात अच्छी तर अपने दिमाग में डाल लो यही तुम्हारे सिहत के लिए अच्छी बात रहेगी आइम सारी सर मुझे मुन्नी बाई के फाईल दो यह लिजे फाईल मुझे एक और फाईल चाहिए जो बारा साल पुरानी है बारा साल पुरानी तुम ये बारा साल पुरानी फाईल खोल कर क्या थाबित करना चाहते हो देखो इस्पेक्टर शेंकर मैंने तुम्हें मुन्नी बाई को पकड़ने के लिए बुलाया है सर इस फाइल को और मुन्नी बाई का 12 साल पुराना संबंध है सर इस कहानी की शुरुवात 12 साल पहले हुई थी जिसकी वज़े से मुन्नी को मुन्नी बाई डाकू बनना पड़ा और मुझे इंस्पेक्टर क्या मतलब तुम कहना कह चाहते हो सर मैं आपको उस दिन की बात पताना चाहता हूँ जब ये दो मुझनिम पगला डाकू और गबर सिंग जेल में थे पगला हवलदार राम सिंग ने हरामी पन से हमें पकलावा दिया और उस पे ये कि सरकार उसे इनाम देने वाड़े नाई उस कुट्टे को तो इनाम हम देंगे हम इधर आ शुद वा मुन्नी बिटिया वा तूने तो कमाल कर दिया इम्तिहान में पहला नमबर लेकर आई तू बोल क्या इनाम लेगी बापू मुझे एक बंदूग दिला दो ताकि मैं बड़ी होकर पुलिस वाली बनो अच्छा बापू जबसे अपने डाकू को पकड़ा है मुन्नी यही कह रही कि उसे पुलिस वाला बनना है अरे मुन्नी बेटे पहले तू बड़ी हो जा फिर बंदूग भी मिल जाएगे और तू पुलिस वाली भी बन जाएगे अब ऐसा कर बेटे ओ तेरा दो शंकर न शंकर उसके साथ जाकर खेल ठीक है बापू बापू क्या आपको डाकूँ से डर नहीं लगता अरे बेटा डा बेस बदल दूँगा इन खाकी रंग के कप्रों को सफेद रंग के कपर में बदल दूँगा लेकिन मरने से पहले वो देख गब वर्सी में तेरे गाउं को आग ना दिये खाओ को थूने सजाया था रोगा उस गाओं को मैने चला कर राक कर दिया आerd Chloe अधूर हो जा बापंछा पर में घाख जा ना जोड़ दो मुझे चोड़ दो और सर उस आग ने सब कुछ जला कर राह कर दिया और ना जैने मुन्नी भी कहा चली गई और सर जब यहां आया तो मालूम पड़ा कि वो मुन्नी अब मुन्नी बाई डाकू बन गई है वागई बड़े दुख की बात है सर ये फाइल उनी दो मुझेमों की है जिने मुन्नी जान से मार देना चाहते हैं और मैं कानून दुरा सजा देना चाहता हूँ इस हाथस्रे को गुज़े बारा बरस बीच चुके हैं ना जाने मों मुझेम कहा होंगे सर वो जहां भी होंगे कानून उन्हें जीने नहीं देगा और मैं मुन्नी भाई को चैन करीम सोने नहीं दूँगा अरे वाँ कारे कहा देखा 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 नहीं सर्दार कुछ नहीं देखा क्यों रहे तेरी मा को नहीं है तेरी बेहन को नहीं है अगर दुबारा किसी ने बुरी नजर डाली तो उसकी सर्दार सर्दार इंस्पेटर शंकर आपसे बिना हत्यार के मिलना चाहता है ठीक है हम जरूर मिलेंगे क्यों रहे दरोगा ऐसी कौन सी आप वतान पड़ी है जो हमसे मिलना जरूरी हो गया मुन्नी मैं तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं ही तुम्हारा शंकर हूँ सिर्फ तुम्हारा शंकर अरे तुम शंकर हो काटा हो या कंकर हो हमें का लेना देना हम तो बस इतना आजानत है कि तुम इंस्पेक्टर शंकर हो तुम इंस्पेक्टर शंकर को भोलके अपने बचपन के दोशंकर को याद करो हमारी मंगनी होने वाली थी हम दोने एक दुसरे को बहुत प्यार करते थे मैं आज भी तुम्हें चाहता हो मुन्नी लाटाओ मेरी दुनिया में छोड़ दे इस दुनिया को ठीक है शंकर आगर तुम्हें मुसे सची महबबत है तो प्लीस की वर्दी उतार कर दाकू का चोला पहन लो मेरे साथ दो तो यह मुन्या तुम्हर ही हो जाए udde याद दिलाना बहुत आसान है शंकर वदे निबाहना बहुत मुषकिल है इस मुश्किल का एक हल है कि हम पुलिस को खबर कर देते हैं नहीं नहीं पुलिस को खबर मत करना अगर मुनी बाई को मालूम हुआ कि हमने पुलिस को खबर की तो वो हमारे बच्चे को मार डालेगी हम ऐसा करते को उसे पांच लाग रुपे देखकर हमारा बच्चा ले आते हैं मुन्नी बाई तो उससे ये मेरा वादा था कि मैं तेरा जीना मुश्किल कर दूँगी इसलिए जमीदार हर्नान सिंग के बच्चे को मैंने अगवा किया है और नाम मुन्नी बाय मंनी बाई अलो मदी बाई देखाओ नी पांचला कर रुपे रुपरों आपामना हमाबाप नद त्यों मेरा बच्चे कर दो करुए और यह मुनी भई अब तक क्यों नहीं आई कहीं हमको आने में देर तो नहीं होगी कहीं हमारे बच्चे को मार तो नहीं दिया होगा नहीं ऐसा नहीं हो सकता यह बगवान यह मुझे क्या भूलो गई इसके मावब को क्या जवाब दोंगी इसे पहले कि वो लोग आ जाए मैं इसे दफन कर दूँगी कौन हो बेटी तुम और रोक्यो रही हो और यह कबर किसकी है तुम कितनी ममता की मारी है और एक वो कमीनी मुन्नी बाई जिसने दौलत के लिए मेरे गोच सुनी कर दी लगता है मुन्नी बाई अब नहीं आएगी उसने हमारे बच्चे को मार दिया उगा चलो हम चलते हैं मुन्नी बाई एक बात याद रखना तुनि मेरे बच्चे को मारके बहुत बड़ा पाप किया है जिंतगी में कभी तुझे असना नसीम नहीं होगा तेरी हर खुशी मेरे आसों में ढूप जाएगी हे बगवान ये मुस्से कितना बड़ा पाप हो गया इस पाप का पराशित मैं कैसे करूँगी ही रभाई मेरे बच्चे को बचा लो डाकु काला सिंग मेरे बच्चे को उठा ले गया है मैं इस बच्चे को बच्चा के अपनी गुनाह का प्राशित जरूँगा काला सिंग तुने एक माखी को असे उसके बच्चे को जिंग अच्छा नहीं किया काला सिंग इनन्हासा बचकुंडा हमार पचास हजार का लाटरी बाँ बहुत आश करेगा इपईसा से काला से काला से बच्चे को मेरे हवाले कर दे बड़ी कटीली नचनिया लग रही हो हीरा बाई इबच्चा बच्चा छोड़ और लगजा हमरे चोड़ सीने से अगर हीरा बाई को सीने से लगना होता ना तो किसी मर्द के सीने से लगती तेरे तेसे हिजड़ों के मूँ पर तुम्हें थोकती तक नहीं हुआ हिजडा बोली हमको हाहा हाहा कौनों बात नहीं हिजडा बोल जो दिल में आये बोल काला सिंग को कभी गुस्ता नहीं आता हाहा क्योंकि तु कुट्टा कमीना जलील हरामी और सुर्थ का बच्चा है रे हाहा बती दो चाठ्थू गाली आता है तेरे को आउर नहीं आता है ना जड़ा हमको कस्के गाली दे हमको बहुत बजय आता हाहा तू अगर अपने बाप की बेटी है ना तो जड़ा काला सिंग को गुस्ता दिला के दिखा मुझे पता है काला कि तुछी गुस्ता नहीं आता ह कि तो पक्का नामर्द है तभी तो एक बच्चे के खातिर तुने दस बार शादी की और एक बार भी बच्चे का अब बाप नहीं बन सका काला सुनो है तुझे बीड़ो में रहता है तब तेरी पत्नी रात पडोसी की घर काटती है ही रह भाई के देखा मेरे छोटे से जुटने, तुझे कितना बड़ा गुस्सा दिल्ला दिया है रहे जो हमको गुसा दिला देता है हम उसका सीना फार देता हूँ और मैं सीना फार ने वाले का कफन फारती हूं काला सिंग ! बहुत हिन हिना रही है ते लगाम घोरी, तेरी जिंदगी रह काला सिंग, अगर जीवन का उज्जालत चाहता है, तो बच्चे को मेरे हवाले कर दे, वरना मौत के कोईले से तिरे मुँ और भी काला कर दूंगी, बच्चा मेरे हवाले कर, ठीक है, हम्मे मत मार, तु बच्च कुंडा ले जा, ले जा, ले जा, हिरा भाई, मुलिस्ते तुम्हें चारो तरसे गह रखाए, बच्च कर निकलने का कोई रास्ता नहीं, हिरा भाई, मुलिस्ते तुम्हें चारो तरफ से गह रखाए, तुम्हारा यहां से बच्च के निकलना बहुत ही मुश्किल है, अपने आप को कानून के हवाले कर दो, पहले इस बच्ची को उसकी मा के हवाले करना ही पड़ेगा, रुक जाओ हिरा भाई, अरे, कहां चली गई, तुम लोग यहां देखो, मैं उस तरफ देखता हूँ, चुप हो जा मेरे बच्चे, चुप हो मेरे बच्चे, वो ना तरी आवस से पुलिस आ जाएगी, चुप हो जा मेरे बच्चे, हे बगवान, इसे कैसे चुप कर रहा हूँ, इस ममता का दोका देना ही पड़ेगा, हे बगवान, मुझे माफ कर देना, मैं इस मासुम बच्चे को ममता का दोका दे रहे हूँ, क्या नजारा है, ऐसा नजारा तुझे अपनी अम्मा के गोद में देखने को नहीं मिला था क्या, मिला था, लेकिन कुवारी मा को पहली बार बच्चे को दूद पिलाते देख रहा हूँ, अरे पहले मा बन जा, फिर बच्चे को दूद पिला ना, में मा नहीं हुई तो क्या हुआ रहे मंता मेरे सीने में कूट कूट के भरी हुई है अच्छा दरोगा मंता से मत टकडा वरना तेरे अम्मा को तेरे भयानक मोद पर खून के आशूर होना पड़ेगा अरे इस बच्चे को मार कर मैं तुझे खून के आशू रूलाऊंगा हीरा बाई दूद पिलाने का बहुत शहो करना तुझे चल मैं तुझे मा बनाता हूँ अ रुख जाओ असललमखान लड़की की तरफ बढ़े ये फोली मार दूँगा हapolis अर divertkill दाकू हीरा बाई अरे इससे बड़ा दाकू तो तू है जोक लड़की की इजथ पर ढाका डालने चला है का अरे हीरा बाई कहा गई ये लो बेहन तुम्हारा बच्चा, ये रबाई तुमने अपनी जान पर खेलकर मेरे बच्चे को बचाया है, भगवान करें तुम सदा खुश रहो किसो ने मरा पहले है, मेरा है पहले है, चाप, डॉक्टर मैं हूँ, तुमने, आप सबसे पहले, आजाओ, अब चेक करता हूँ, आप, बताई आप, क्या विमारी है, मुझे आजकल फिल्मी हीरो के सपने आते हैं, अच्छा, कभी शारुखान आता है, कभी सल्मान खान आता है, और कुद कुदी करने लगता है, अरे आमिर खान पता है, क्या कहता है, चलती है क्या, खंडाला, क्यों, जोने लिवर नहीं हाता क्या, अरे हट परे, वो मुँआ तो मुझे राखी बनवाता है, वो कैसे आएगा, तुम्हें तो बड़ी खतरनाख बिमारी है, चलती हो, तुम्हें पहले खिक्चेक करना पढ़ेंगा, हां, हां, हं, हां, हां, यह यह भीमारी ऐसी खतरनाख है, इ बल्के तीन चार किलमेट दुर जाएंगी तो चलिए ना, खोलिए ना आए, और यह तुम्हारी बिमारी मेरे समझ में आ गई है हां? आये, आये, आये तुम्हें फिल्मिस्टार की बिमारी थी ना? जी थी ना? यह साचाथ फिल्मिस्टार अमिताब बच्चन है इने भी मारी थी अमिताब बच्चन हाई तैया, एक डायलग तो बोलकर सुनाइए ना? आहां क्यू नहीं? क्यू नहीं? जिगर का दर्थ कहीं उपर से मालूम होता है जिगर जिगर नहीं है और मेरी बिमारी तू क्या ठीक करेगा? मैं मैं सब समझ गई चल हट मैं चली मैं डॉक्टर हूँ यह बिल्कुल मैं डॉक्टर हूँ जो बै एक कव्वाल से तू डॉक्टर कैसे बन गया है? आपे बना बना काम बिगार दिया मेरा देखा नितुने मैं डॉक्टर बन के कैसा एश कर रहा हूँ अंदर की बिमारी आदेख रहा हूँ आपे यह जो तेरी अंदर की बिमारी है ना उनको तू बाद में दूर करते रहना पहले मेरी बात सुन यहाँ पर कोई मुन्नी नाम की डाकू है जिस पर पांच लाख रुपए का इनाम है मुन्नी भाई एक बार मिली दिरे बावा क्या लाथ तुमारी दिरेच्चा परता अबे लाथ बात को छोड़ पहले मेरी बात सुन क्यों न हम दोनों मुन्नी भाई को पकड़ लें और पांच लाख रुपए का इनाम है वो हम दोने ले लें कुछ सोच कुछ सोच ना पड़ेगा मैंने सोचा भी निथा कि महाकार दाकू इतना कमी ना निकलेगा मेरे एक ही इसारे पर उसने लाखों का माल उता माल भी छपा दिया और मेरा हिस्सा भी निदिया पुलीस ने ठोसकर उसे जेल में डाल दिया ठाकूर साब उसे किसी भी तरह से जेल से निकल लिए तब ही तो आपको पैसा मिलेगा हाँ हाँ अब मैं महाकाल को जेल से भगाऊंगा और जब पुलीस कमिशनर को पता चलेगा तो कमिशनर साब गजब हो गया ठाकू महाकाल जेल से भाग गया क्या ठाकू महाकाल भाग गया ठाकू महाकाल कISS diss कंड करो इसी जेकार बंग करो मैं पांस साल तक जेल में सर्दा रहा और उसकी वज़ा है शेर सिंग खौल रहा है मेरा खून, खौल रहा है सोचते क्या हो ठाकूर, उठालो शेर सिंग की बेहन को शेर सिंग की बेहन अरे मेरी कमला, तु तो दिन में चांद की तरह चमक रही है रहे बहाकार, अगर तुने मुझे चूने की कोशिश की तो मेरा भाई शेर सिंग अपने फॉलादी घूसों से तेरा चकना चूर कर देगा अरे तेरे भाई को तो ऐसे रगड़ूंगा जैसे तमाकों में चूना रगड़ा जाता है और फनकी मारने के बाद उसे उड़ा दिया जाता है अरे आना, मेरी छे छटा की दुननिया अरे आ, अरे मेरे मन भरके सीने से लिपड़ जा अरे आना अरे आना महाकाल अरे महाकाल अब लड़की को हाथ लगाया, तो भून के रख दूंगा अरे महाकाल अरे महाकाल अरे महाकाल सबकी चमणी नोचता है और मुझे एक थमणी तक नहीं देता देखो मैंने लूटी हुई सारी डॉलर तुम दोनों में बाट दूंगा लेकिन मुझे उस शेर सिंग से बचाना मैं बिंती करता हूँ तुने बिंती की है बात तो बनानी पड़ेगी ना तू ऐसा कर तू शेर भाग जा और शेर सिंग को ये टकला रोकेगा अच्छा तो तुम शेर सिंग से निप्टो मैं शेर भाग जाता हूँ आज शेर सिंग आज टकले महाकाल कहा है महाकाल तो तरी हवार निकाल के चला गया अब तू भी जा किसी विराने में जाकर महाकाल का नाम ले लेकर अपना सर पतक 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 आंकें फार फार क्यों देख रहा है मुझे मेरा नाम तकला है तकला इस तकले ने इन पारों के सीने तोड़े हैं और तुश्मनों के रिष्टे मौस से चोड़े हैं बता दे महाकाल कहां है वरना तकला फोड़ दूँगा आस्मान हो या पातालो कोई भी इस तकले से तकलाने की कोशिच नहीं करतकता जब दे बता दे वरना तुब बचेगा नहीं अरी चला भागो भाग तब अब कहां से आ रहा है मुझ दिल कहीं तेरे पीछे शेर लग गया है क्या ौऐ भगने भईया मैं शेर सिंग ये अपनी जान बिचाता है भागता वह तेरे पास आगया हूं तो में जाता inned हूँ जशेर सिंग को मारंगा या खुद मरंगा पर तेरी तरह कीधर बनके नहीं बागउंगा रुख जाशे अर्थिंग गोली मत जलाना बना पड़ेगा अर्थी उठाना ते तेरा गुस्सा देखकर मुझे वो तिनका याद आता है जो तुफान से टक्राकर चकना चूर हो जाता है तुफान को तिनका समझने वाले रावण देख में तेरी लंका कैसे जलाता हूँ हीरा बाई लाई तुम्हारे बापु का सेर सिंग ने गोली मारी और वो मर गया कितनी गोली लगी थी रे हमरे बापु को एक बस एक गोली पर तुसमजा मेरा बापु मर गया और यह मेरा बापु कोई कछा भगा है जो खीचने से तूड़ रहाएगा है मेरा भापु लोहा ए लोहा जिसके दिल में शुलाक करने के लिए बारुट को भी पसिन आ ज़द है मेरा भापुने मर सकता है कि सदो बगला डाको शेर सिंस्ग के डर से भाग गया क्जएर से हम और मेरे शिकार को भगा दिया बहुणा כי latter कि मेरा शिकार मिशाने पर था मर चाने पर था मगर तेरे डर्रनी उसे पर लगा दिए और वो हवाओं में उड़ता हुआ गुम हो गया याद रखना शेर सिंग एक दिन में तेरा शिकार भी छीन लूगी सर्दार शेर सिंग ने उसे गोली मारी है वो मर भी सकता है वो मर नहीं सकता वो जिन्दा रहेगा वो मरेगा तो सिर्फ मुन्नी बाई की गोली से में पम्की गोली आई है एक गोली हुट जोली उसकी टङ कर देखने वा लोमें कों रो गोली अरे ये देखिए मर भाए का क्या ये तो मुन्नी भाई जो साम मुन्नी बाई नहीं मुक्षेश्ग्र राम बाई सरफ क्श Άप будем मुझरा करती है मैं मुझे रा करने वाली हूँ मैं मुझे रा करने वाली हूँ मेरी कई रूप है कई नाम है लोगों का दिल नहलाना मेरा साह है देखे फिर भी मुझे पर ये इल्दाम है मैं तुझे पर मरने वाली हूँ मैं मुझे रा करने वाली हूँ मैं एक हूँ मेरी आशिक बड़े है एक दो ही क्या सब पीछे पड़े है मेरी आगे नहीं मैं खाना है एक्छा लगता हुआ पैमाना है जिस चाहो मैं दिवाना कर दूँ आजमाले जो आजमाना है नहीं मैं दरने वाली हूँ मैं मुझे रा करने वाली हूँ चादो भडी मेरी ने निकछे जारी सोच समझती मुझ से ने ना लड़ारी जादो भडी मेरी ने निकछे जारी सोच समझती मुझ से ना लड़ारी जो मैं चाहू वो काम करती हूँ काम सब खुले आम करती हूँ लोग कहते मेरा जवाब नहीं मैं सभी को सलाम करती हूँ मैं सभी को सलाम करती हूँ मैं तुझ पे मरने वाली हूँ मैं मुझ रा करने वाली हूँ मैं मुझ रा करने वाली हूँ अरे कुंदन ठाकूर लोग आपकी आ गई लचक लचक कर थुमक थुमक कर अरे मुझ रा करने वाली आपकी राम कटोरी आ गई ये देखे कौन है बे तुगोचू राम कटोरी तुम्हें मेरे साथ चलना होगा ये बड़े भईया तकले ठाकूर का होकुम है आरे जब तक ठाकूर साबको कोई हसी ना लोरी नेहीं सुनाती है तो उने भी नहीं आती है लोर्य नहीं गालिए सुनाओंगी। और वो भी ऐसी गालिए के राम कटोरी ज्यादा बगबग मत कर समझी और चलना मारे साथ नाम तो हम रहे राम कटोरी बुरी नजर वालो कुट्टे अरे कुंदन ठाकूर भाग अरे भाग अवे भाग ले भाग सले आपका बहुत बहुत शुक्रिया शेर सिंग आपने हमारी जान बचाई एक सला देता हूं अदाय दिखा कर लोगों को लुटने का ये पेचा छोड़ दो वरना फिर कोई तुम्हें उठा कर ले जाएगा वाँ कहे दे उस कोठे वाली को उठा ले और उस शेर सिंग ने ठोक ठुगा के तुम्हें वही दिया तकले भाईया अगर शेर सिंग मुझे दोबारा मिलेगा तो साले को जिंदा नहीं छोड़ूँगा साले के चित्रे चित्र दोड़ा दूँगा मैं खागा तूटा नहीं और चले लोहे का तार तोने ये तो वही हुआ ना जैसे बंदर साम के सर को जमीर पर किस किस के मारता है किस किस के टकले भाईया पहले अपनी खैर मनाओ सुना है लोहा सिंग जेल से वापिस आ गया है तुमारी गर्दन तोड़ने के लिए आने दो हराम सादे को उल्टे पाउं का उल्टा चूता ऐसे सुनाओंगा कि उसका सर अपने आप जुग जाएगा चल बैट हाहा देखा खान दानी टकलू लोहा सिंग मेरी ताकत को देखा तकला ठाकूर मुझे मार डाल अब मैं वह लंग्रा हो गया हूँ जो बैसाकी के सारे भी नहीं चल सकता मार डाल मुझे मैं तुझे चुलूए की मौत पारूंगा कि आवालो यह कतल किस ने किया है चेर सिंग इसको टकला ठाकूर ने मारा है तकला ठाकूर अब मैं उसे लोहे के चने चबाऊंगा हाँ तो शेर सी मुझे लोहा लेना चाता है मुझे लोहे के चने जबाना चाता है तकले भाईया मुझे लगता है उसे जरूर किसी शेर ने पाला है और हमें शेर के गले में पालतू पत्ता डाल कर अपना गुलाम बनाने में बड़ा मज़ा आता है पट्टा शेर के गले में नहीं डाला जाता पट्टा कुत्ते के गले में डाला जाता है अच्छा टकले ये पंजादे का है तेरे चीतड़े चीतड़े कर दूंगा भाई साब अगर आप इशारा करें तो मैं गोली सुड़ा दूँ कुत्ते के पिल्ले जा जाके महले में पतंग उड़ा बागे टके तुझे मालूम नहीं मैं का लूँ शेर सिंग शेर सिंग क्यों अपनी जवानी को जंगलों में बढ़का रहा है अरे मेरी घुलामी में आजा तुम्हें घी और पंजाबी परांटे खिलाकर पंजाबी सांड बना दूगा और मैं तुझे टके टके पर बिकने वाले रांड बना दूँगा खबरदार करने आया हूं तुझे वरना बेमोत मारा जाएगा भाया शेर सिंग आपको रांड बनाने की धमकी दे गया है कसम है उन बालों की जो आपके सर पर उगे नहीं मैं उसकी बहन को रंडी बना करी छोड़ूँगा चाहिए आज मैं तुझे सुंदा नहीं चोलूँगा तुझे मार कर मैं अपने भाई का पद्ला लूँगा नहीं कुंदन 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 काहरा थाकुर पाहरा थाकुर हाँ शेर्दिंग तुमारे छोटे भाई कुंदन ने मेरी बहन का कतल क्या है उसे मेरे हमाले कर दे शेर्दिंग मैं कहता हूँ चला जा चला जा वर्णा लगडिये एकठी करकर के तेरी चिता बनाओंगा तेरी मुर्दा भेहन के सब तुझे भी जिन्दा जिराओंगा अकड़हारे के आलाद लकड़िया इकटी करके रखना उसमें जलता कौन है ये वक्त बताएगा ची उंटी होकर पहार से भी उंची बाते करता है व्यादा बकवास मत कर तेरे जैसे कही पहार मैंने क्रशर में बजरी बना कर बेज दिये तकले कुंदन को तुम मन नहीं छोड़ूगा बाईया शेर सिंग गया ना हां गया बाईया मुझे लगता है वो मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेगा कुंदन जिस तरह नाग नियोले से पचने के लिए बिल में बुच जाता है उसी तरह तू भी मुनी बाई की आसपास जाकर पना ले और जब शेर सिंग तुझे मारने आएगा तो शेर नी से मकाबला होगा तो तो अपने आप बच जाएगा जा नागत जा मुनी बाई मुनी बाई मुझे बचा लो ये कौन चला रहे रहे मुनी बाई मुझे बचा लो मुनी बाई मुझे अपनी बना में ले लो नहीं तो शेर सिंग मुझे जान से माड़ा लेगा मुनी बाई अरे तू हमरी बना में आया है रहे मुनी बाई के पना में अब कौनो माई का लालतों के हाथ नहीं लगा सकात कुंदान कुंदान चेर सेंग अब एको कदम आगे बढ़ा तो हम्री गोली तो के छन्नी कर देव तुम हो मुन्नी बाई कभी तवायव बनकर पदत के लिए पुकारती हो तो कभी बंदुग उठाकर दुश्मनों को ललकारती हो अरे वो राम कटोरी होगी राम कटोरी सुना है हमरी शकल उससे बहुत मिलती है क्योरे बच्छवा हां सरदार बहुत मिलती जुलती है मगर अकल के मामले में एकदम अलग है वो का हत्यार गुंग्रु है और हम्रा हत्यार बंदुख है वो समाज की मुझरिम है और हम पानून के दुश्मन है और कंदन मेरा मुझरिम है उसे मेरे हवाले कर दो अरे ओ शेर सिंग्ग की का हमने पना दिये और इको लेख जाने से पहले हमरी लाज गिरानी पड़ेगी अगर मर्द होती तो गोलिया भी थाती के पार कर देता अरे ओ शेर सिंग्ग भुल गया एक दिन तुने हमरे शिकार छीना था पगल ड़ा को और आज हमने तेरा शिकार छिना है रहे तेरा पना दिये पना ठीक है उस बकरे को खिला पिला कर और भी मोटा कर दे उसे हलाल करने में मजाएगा अरे ओ रामचू मेहमान को कुछ खिलाये पिलाये की नहीं सरदार जब से खाना खाने बैठा है वो तीस रोटी तीन किलो मोटी डकार चुका है खाने दो फलक वामें ठूस ठूस के बर दो वह का है ना शेन सिंग ने हमको चैलें जवा दिया है अरे वो सरदार शेर सिंग की बेहन का बलतकार किया है इसने और मार डाला उसको और तू इसे खिला पिला रही है का शेर सिंग की बहन का बलतकार किया इसने अरे लोग तो खाना अजम करने के लिए चूरन खाते चूरन और इका खाना अजम करने के लिए हमरी गोली खानी पड़ेगी इससे पहले कि मुझे गोली मार दे मैं आसा भागता हूँ अरे ओ बच्वा जी जरा मेहमान को तो ले आरे तो भाग गया अरे तादारू तो भाग गया अच्छा कौन वात नहीं हमरी गोली से बच गिया तो का हुआ शेर सिंग की गोली से कहां तक बचेगा तकला भाईया टकला भाईया कुंदन मुनी बाई के पनास भागया क्या कहां भाग गया जब सितारों के तूटने का वक्त आता है तो ज्यादा चमंगने लगते हैं अब शेर सिंग कुंदन को नहीं छोड़ेगा क्यां तक भागेगा यहां भी जाएगा मैं मौद बन कर रास्ता रोख लूँगा मैं भाग नहीं रहा था मैं तो दोड़ने की प्रैक्टिस कर रहा था मैं मैं तुस्य ड़ता नियुक्ति जरूर करूंगा इतना धम था तो यहां से भाग कर क्यों गया मैं भाग कर कहा जा रहा था मुझे मत मानना शेर सिंग नहीं नहीं अपने आपको कानून के हवाले कर दो का शेर सिंग पकड़ा गया बहुत बुरा हुआ रहे हमरे सीने पर बहुत बोज़ बढ़ गया रहे अब जिन्दगी पर पच्चतावे क्या गया अब को चलना पड़ेगा आग में तो तुम जली रही हो सरदार मेरा मतलब सरदार पगला डाकू से कब से तो मैं उस पगले डाकू का इंतजार कर रहे हूं रहे मेरे तनमन किया को बुजाद हो, हाई अरे, तुमसे अच्छा, तो तुम्हारा दोस्त वो डॉक्टर था जब वो मुझे गोली देता था, तब मैं ठंडी हो जाती थी लेकिन जब वो मुझे इंजेक्शन देता था, तब मैं गरम हो जाती थी अरे मैंदम आप किसके चक्कर में पड़ गई है वो ऊशो के चक्कर में पड़ गई हैं वह तो average नबर का नखली डॉक्टर है नकली समझ गई है मैं तो कहीता हूँ कि वह लड़कियों को इतना उल्लू बनाता है कभी किसी की पपी लेके तो कभी किस उफसा के चला गया आरे उसके चक्कर में मत पढ़िए वो तो एक नम्मर का 420 है 420 समझ गई आप अरे वो 420 पूरा नहीं है समझे वो वो तो मेरा डॉक्टर है और मैं उसकी मरीज हूँ उसकी प्यार का रस मैं तो जी भर के चखूंगी मुकषा मैं तो मैं और मीज मारीज तो खोलीजय हूँ मैं त्यक्षशन मैं तेड़ा डर्फ होता हना मैं तुदूआचर बॉर का पूल को Ce शाटारी आखाब सब्यम्कमर रहाओं vendors करें वैसे पेल्ञेस पर अधा रहने धिया काम है, आए मैं भी कुछ यह मुझे अव्रीस कंभा के इस राखी रहे विद्नुद्ध कहने इस और मेरा संदू करोवा आपके बापू को लापता हुए पूरे 40 दिन हो गए, उनको मरा हुआ समझकर उनका 40 वा मना लो चुपे, 40 वा मुर्दों का मनाये जाता है, जिन्दों का नहीं, मुझे यकीन है मेरा बापू जिन्दा है और एक ने एक दिन वो आपने बेटी से मिलने ज़रूर आएगा म्याँ गया, बगला अठा को आगया बगला भाईया, हम लोग उसी गाओं में फिर से आ गए जिसमें हमने हमलदार राम सिंग को गोलियों से भून करके माँ डालाता भाईया, वो देखो मुन्नी भाईया, अरे ओ, मुन्नी भाईया, हाई, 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 हाई अरे ओ, बंदुक वाले, हम मुन्नी भाईया नहीं, राम कटोरी है, राम कटोरी क्या, तेरा नाम राम कटोरी है हाँ हम मुन्नी बाई की तरह काटा नहीं हम तो नरम नाजुक भूल है भूल अरे वाँ कहाओं की धूल में क्या धूल का भूल किला है अरे ओ चप्रगंचु हम को अगर धूल का भूल कहा तो मार मार के सारा पानी उतार देंगे आठाने का पानी और बीस रुपाई की रानी है कितनी जालिम है तेरी जवानी पगला वेया लड़की तो बड़ी कड़क है अरे गबर जब सड़क कड़क हो तभी तो उस पर दोड़ने का मजा आता है रे कहो तो जड़ा दू अपना घोड़ा खलक सफ पे हां ही रबेटी ही रबेटी हम आउने बापो अगया नियुक्ति मैंने मोद को हार मानने पर मजबूर कर दिया क्यूंके मैंने जीना था तेरे लिए मुझे पुरा बशात था बापो तो एक नेक दिन ज़रूर कर दिया क्य को वापस आएगा फ्रोग याँ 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 जैसे ही किया याँ यहाय पूझे मुन्मी बाई बने बाका कट राम क्लिजू सामना करना पर हुआ क면ि मुन्मी बाय कोई हमिशकल्ग्ति एफ प्रादी जिर्वाईं वर्याकर आवे एलुकर करें जह एलुकर करें लेने ले एल, हाँ! हाँ! जुर एलुकर करें वे लोगा है! हाँ! आए पानी में जले तोरा गोरा बदन पीरा भाई अब तुझे बाना जरूरी है रास्ता ठोड़ी है मैं क्या अबे मुन्नी भाई के प्यादे क्या है तेरे इरादे हां मैंने मुन्नी भाई का साथ छोड़ दिया है मैं तुम्हें यह बतलाने आया हूं कि मुन्नी भाई ने तुम्हें बापू को गोली माने की कसम खाई है तब तो मुन्नी भाई का ठीकाना भी जानता होगा हाँ जानता हूँ तो ले चल मुझे उसके ठीकाने पर इससे पहले कि वो मेरे बापू को ठीकाने लगा दे मैं उसे ठीकाने लगा दूंगी मुन्नी भाई मुन्नी भाई मुन्नी भाई कहा छुपिये मुन्नी भाई मुन्नी भाई क्योरे रमजो तूने तो कहा था मुन्नी भाई यहां मिलेगी यहां तो कोई नहीं है इसलिए तो लाया हूँ कि यहाँ कोई नहीं यहीरा बादी यहाँ बोला री कम्बिने अभी बताता हूँ कम्बिने का कम्बिना पन नहीं छोड़ कुछ दे छोड़ कर दो दो कर दो कर दो कर दो तुमने मुझे बचाया, तुम्हारा नाम क्या है? मेराम शंकर है शंकर? एक शंकर वो है, जिनकी मैं पूजा करती है और एक शंकर ये है, जिसे मैं अपना दिल दे बैठी मैं इसे अपना बनाऊंगी ही और अपने प्यार का जादू चला के रहूंगी किने ख्यालों में हो? तुम्हारे ख्यालों में अच्छा? तुम बड़े बादूर हो, और दिखने में भी अच्छे लगते हो लेकिन तुम तो डाको लगती हो किसके गिरों से हो? सब कुछ बता दूँगी पहले मेरे सवाल का जवाब दो उच्छो मुझसे प्यार करोगे अच्छाओगे बड़ी बेधड़क लड़की हो? बेधड़क तो हुए ई बाबू जब किसी इंसान को भूक लगती है तो खाना मंगता है प्यास लगती है तो पानी से प्यास बुजाता है और जब प्यार करने को देल चाहे तो प्यार क्यों नहीं मन सकता मगर मैं तो किसी और से प्यार करता हूं किस से मुन्नी से मुन्नी भाई डाकू मुन्नी भाई तो नहीं हाँ वही मुन्नी भाई मैं उसे प्यार करता हूं वो मेरा नसीब है अरे उसके नसीब में तो बंदुग की गोलिया है और फासी का फंदा कुछ भी हो, मैं तो उसी से प्यार करता हूँ, और करता रहूंगा. मुनी भाइ! मुनी भाइ! तुम डाकू हो, और हेरा भाइ तुम्हारे प्यार पह डाका डालना चाहती है. काश तू मुझे मिलचा वो नहीं मिलेगी. अगर आपको मिलना नहीं है तो मुन्य भाई की हम शकल राम कटोरी को मिलिये, जो की मुझा करती है राम कटोरी? इंस्पेक्टर सहब, यहां कैसे आना हुआ तुम्हारा? सुना है मुन्य से तुम्हारी शकल मिलती है, इसलिए देखने चलाया लगता है मुन्नी से कोई खास रिष्टा है तुम्हारा मैं उसे प्यार करता हूँ प्यार और एक डाखु से तरोगा बाबू बारुस से प्यार करोगे तो जलते रहोगे प्यार करना है तो हम जैसे फूल से करो काटो में कही हो लजते हो राम कटोरी मुन्नी बाई और तुम में वही फर्क है जो फर्क भगवान पर चढ़ने वाले फूल और कोठे पर उड़ने वाली धूल में होता है अगर ये बात है तो ये धूल तुम्हें फूल बनकर दिखा देगी और उस दिन तुम्हें हमारे प्यार की खदर मालू होगी तुम्हारी तरह ये सपने हीरा भाई भी देखती है खेल मैं चलता हूँ शंकर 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 तो मेरे हो शंकर शंकर के सपने देखना छोड़ दो वो अब तुम्हारे बास कभी नहीं आएगा हां मुन्नी बाई जहां बुलाएगी वहां जरूर जाएगा अच्छा मुन्नी बाई बुलाएगी तो जाएगा मुन्नी तुमने मुझे बुलाया लगता है तुमने मेरी बात मानकर अपने आपको कानून के हवाले करने का फैसला कर लिया है तूम इरा बाई हमा हीरा बाई मैंने फैसला कर लिया है कि तुम्हें पानी के लिए अगर जेल के सिलाखों के पीछे भी जाना पड़ा तो मंशूर है लो गिरफतार कर लो लेकिन तुम्हारे खिलाफ तो ठाने में एक भी शिकायट नहीं तुम्हें कैसे गिर फतार कर सकता कम से कम अपने हातों में तुम मेरा हाथ तो लोगे ओ तो यह प्यार का बुखार है सुनो हिरा बाई जब तक मुनी बई जिन्दा है उसके प्यार के जुगा कोई नहीं ले सकता तुम भी नहीं समझी नहीं रहेगी मुन्नी बाई जिन्दा नहीं रहेगी पापू अरे तु रो क्यों रही है पापू मैं इंस्पेक्टर शंकर से प्यार करती हूँ और उसने मुन्नी बाई के खादिर मेरे प्यार को ठुगरा दिया क्या मुनी भाई के लिए उसने तेरे प्यार को ठुकरा दिया ये तो सुना था के पुलीस वाले दाकों के सर की कीमत रखते हैं पर आज ये टग्रा दाकू दाकों के सर की कीमत रखता है जो भी मुनी भाई की मौत को आवाद देगा उसको ये टग्रा दाकू पांच लाग रोबार नेगा और आप को को भुट रहा है आपको लेल्का रहा है जाज के बाद उसकी आवाज को कोई नहीं सुनेगा वह खुट्थे की मौट मरेगा मुली बाई, अच्छा वाद तुम मुझे मिल गई, आज मैं तेरे को मुम्बत्ती की तरह पर ला दूँगा हराम जादे, मैं बड़ी कुत्नी चीज हूँ, तुझे पेड के बत्ते की तरह नोच कर फेट दूँगी नाई, नोचूंगा तो मैं तुझे अपने पंजों से चीड फाल कर रख दूँगा कसम दुरगा माई की, तुझे मार मार कर तेरी खाल में गोबर भर दूँगी क्यूंकि तुझे वो सिक्का है रे, जिसके दोनों तरफ छक्का है रिखाए छक्का मैं छक्का नहीं हूँ, मर्द हूँ, मर्द का दर्द देने वाला मर्द क्षक्षक्षक। पाद के, के रहिए ओमने के प fare banget लुदोर जया कैänn लुद lava फस्त डीट आ आ ख कभी ने, कभी ने, मेरी मौपची तो नहीं जली, लेकिन तेरी चिताद जरूर जलेगी करकाद धूं January कर दो फिर खजश कर फिर फूऊ जरी प्रे कर दो थान कर Gottaven बदा़ कर आजयां आजयां! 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 मुन्नी बई मुझे गोली मारी है तुझे निमारा नहीं मैंने भी उसे गोली मा रही है उसका बचणा मुष्किल है जंद ऐल जंद आण कि मुन्नी बई मर गई मुन्नी बाई मर गई अब यह ख़बर अपने भाई बंगलेगा सुनाता हूं कौन तुम मुन्नी भाई हो नौ किसने मारा तुमको मुझे तकला ठाकुर के भाई चंदन ने मारा है मगर तुम कौन हो मैं मैं राम कटोरी मुझे वाली मगर यह कैसा अजीब इत्ते फाक है हम दोनों की शकले एक जैसी है मगर मैं मर्दों को नाचाती हूँ और तुम तुम उनके इशारे पे नाचती हो मैं उन जालिम मर्दों से बदला लेना चाहती हूँ मगर क्या करूँ मजबूर हूँ कमजोर हूँ नहीं बहन नहीं और धरती कभी कमजोर नहीं होती क्योंकि ये दोनों ही जीवन को जनब देती है बेहन तुम मेरी मौत का बतला लेना जरूर तुम मेरी बेहन हो लो बेहन उठाव बंदूख और उन जालिम मर्दों का सिना छलनी कर दो बिटा दो उन मर्दों को जिनके जुल्म से हमें जिन्दा जलना पड़ता है बादा करो तुम मेरी जगा लोगी और मुन्नी भाई के मनने के बाद भी तुम मुन्नी भाई को जिन्दा रखोगी बादा करो तुम डाकु मुन्नी भाई बनकर मेरे और अपने दुश्मरों से बदला लोगी मुन्नी बाई, मुन्नी बाई आज मुन्नी बाई नहीं, राम का टोरी मरी है मुन्नी बाई जिन्दा रहेगी और जब तक जिन्दा रहेगी, दुश्मन उसे बदला लेती रहेगी अरे पखले, खुश्गबरी, मुन्नी बाई मल गई अचा वैसे तो मुझे सच बोलने की आदत नहीं है पर आज मुझे सच बोलना पढ़ रहा है हमारे चंदन ने उसे गोली, मार, मार के उसका सीना चलनी कर दिया ए धीरा विट्टिया, खुश्यमना जुम जुम के काने का का क्योंके मुन्नी बाई, मर गई ऑपो तुम सच के थे, मुन्नी बाई, मर गई ज etmeटन ने उसे माठ डला हाा अब यह खबर मैं इंस्पेक्टर शंकर को दूगी कि मुन्नी भाई मर गई है बापो फिर वो मुझसे शादी करने के लिए राजी होगा क्या करें कहां जाएं सर्दा तो भगवान को प्यारी हो गई हां हर जगह यह ख़ब फैल चुकी है कि मुन्नी भाई मर चुकी है अरे नहीं रे मुन्नी भाई इतनी आसानी से नहीं मर सकती तुम मरी नहीं हो अरे मर गए मुन्नी भाई को मारने वाले अगर मौत को मौत आ गई तो हमारे दुश्मालों को कौन मारेगा रे कहें तो मुजरा करने वाली राम का टोरी तो नहीं हो पढम ज्यादे हमें नचनिया कहता है आरे वो नचनिया फूल है फूल और हमही काटा बोल कैसा लगा यह चाटा वाइव नचनिया मार सकती है कि मैं सर्दार कि मुणनी भाई है के नई णम मुंनी भाई हो हाँ, हम ही मुन्नी बाई हैं, अब हम पर किसीने शक किया, तो हम उसे गोली मार देंगे इंस्पेक्टर शंकर, आज की सबसे बुरी ख़बर तुमने सुनी होगी न क्या, यही कि मुन्नी बाई मर गई, सुना है कि चंदन ने उसे गोलियों से छली कर दिया है, मेरा दिल तो अब भी यह मानने को तयार नहीं, कि मुन्नी बाई मर गई है, माना कि प्यार में लोग हमीशा दिल की बात मानते हैं, लेकिन कभी-कभी अकल से भी काम लेना चाहिए, मैं अकल से ही काम ले रहाऊ हूं मैं कैसे यकिन कर लो जब तक उसके लाश नहीं मिल जाती यकिन ? यकिन आज नहीं तो कल तुम्हें करना ही पड़ेगा तुम्हें यह मानना ही पड़ेगा शंकल कि मुझी बाई अब इस दुन्यों में नहीं है वो मुझा केला छोड़कर नहीं जा सकती मुझी बाई मर गई है, मर गई है, मर गई है मुझे अपना लो शंकर मैं तुम्हारे बगर जिंदा नहीं रह सकती शंकर, बोल जाओ उसे मुझी बाई मर गई है अगर मुझी बाई मर भी गई है उसकी जगह मैं किसी और को नहीं दे सकता हूँ, तुम्हें तो बिल्कुल नहीं समझ में नहीं आता, इसके दिल से मुन्नी भाई का प्यार केसे निगालू इंस्पेक्टर शंकर, सुना है कि हीरा भाई आपके प्यार में बहुत पागल है बेवकूफ लड़की है वो, पर दिल की अच्छी है, एक दिन उसने एक बच्चे की जान बचाई थी, इसलिए उसकी इज़त करता हूँ इज़त करते हो, तो महबत भी करडा लो, और वैसे भी आपकी चहती मुन्नी भाई भगवान को प्यारी हो जुकी है नहीं, वो जिन्दा है, और मुझे पूरा यकीन है कि वो एक न एक दिन मुझे जरूर मिलेगी जब तक नहीं मिलती, तब तक हीरा भाई से काम चला लो अरे क्या लग रही थी ओ, जिस दिन बच्चे को दूद पिला रही थी नाम मेरा ले रहे हो, और नियत तुम्हारी खराब है मेरी बात मानो तो तुम उसे दोर ही रहा एक बार तो वो बच्ची की वज़े से मजबूर हो गई लेकिन दूसरी बार वो तुम्हें मरने के लिए मजबूर कर देगी अरे दूसरी बार मिले तो सही मैं उसे हरामी बच्चे की मा बनने पर मजबूर कर दूँगा हरामी पन तो तेरे में कूट कूट कर भरी है इसलिए तेरे शकल भी कुट्टे से मिलती है जहां भी गंदी चीज देखता है वहां मुह मारता है हाँ, मैं कुट्टा जरूर हूँ मैं सिर्फ मुह नहीं मारता मैं जिसके पीछे पढ़ जाओं उसे काट लेता हूँ बचाओ, नहीं, चोड़ दो मुझे चोड़ दे, चोड़ दे, चोड़ दे मैं कुट्टा हूँ अवरत की इज़त का लुटे रहा आज इस दुनिया से कट जाएगा पता तेरा नहीं रहा भाई नहीं मुझे नहीं मारना मेरे मरने की ख़बर मेरी बार सुनेगी वह भी मर जाएगी अच्छा तो तुझे आज अपनी अम्मा याद आ रही है अरे याद कर हरामी वह दिन जब तो एक माह की मासुम आउलाद को म किया रहम करो हीरवाई रहम करो अरे नारी हो करके इतना बेरहमत बनो चदियों से नारीयों ने मर्दों पर रहम किया है और मर्दों निका दिया हमका जख्खम जख्खम अरे ना रहे ना अब हम रहम ना करें अब हम रहम ना करें अब हम भी देंगे जख्खर हीरा नाम है मेरा कर देती हूं अच्छे अच्छो का चीरा नहीं हीरा भाई नहीं नहीं हीरा भाई नहीं लालालाला ओए डाकू डाक्टर साथ बुचा वरना गोली मार दूंगा डाकू भाई लोग यहां क्या लेने आया है आप लोग हम दवा लेने आया है दवा लेने आया है मैं समझा डाका डालने आया है क्या बिमारी है आप लोगों को हम सब को पेशाब में जलन होती है समझ गया दाका डालते समय जो लड़की सामने आती हैं उस पर सब किसब कूट पड़ते हैं ना आगे देखते ना पीछे देखते हैं विभाई ने उगते हो और क्या होगा क्या करें जल्दी में आगे पीछे देखने का समय नहीं मिलता डाक्टर साफ मुझे तो लगता है तुम लोग को एड्स हो गया इस भेंकर बिमारी से बचने का एक ही उपाय है यह लो यह लो निरोद यह लो निरोद और एक बात याद रखो जब भी टाका डालने जाओ जेब में गोली कम निरोद जादा रखना लेकिन डक्टर साहब यह निरोद हम अभ जाओ जाओ तुम लोग भी मज़ा लेलो अरे तुम भी आगे अरे तुप रहें कि इतने सारे डाकू यहां क्या कर रहे थे कि आए कि क्या हुआ बाई यह डाकू लोग यह क्या कर रहे थे है अर्य नि मेरा सब कुछ लूट लिये डाखोणे मेरी जट लूट लियो डाकू ले नУ हुआ है मगर जाते हाथ एक काम अच्छा कर गया है वो क्या मुनि भाय का पता बता के गए हैं तो के साथ कि हम दोनों कवाल बन गए कम से कम इस बहाने से मुन्नी भाई के अड़े तक तो आ गए अरे अब तो मुन्नी भाई हमें मिल जाएंगी और साथ में पांच लाख रुपए आदे तेरे आदे मेरे अरे कोन हो तुम लोग अरे हम कववाल हे कववाल तबले की थाब पर मचाते धमाल हमारी कववाली सुनकर अच्छे अच्छो पे बदल जाती है चाल कंग हिए कौन अक चाल बदलने वाला सर्धार ये कवववाल आ है है मुलूर 1 अपिछ सब्छित थ害 तो इन दोनों को अज़ इसलिया है यह ऊदों को वाली कि दोम हम तो कपवाल कपाई कपाल है कफाल हम लोग तो कपवाली सुने लिए क्यों क्यों आनि आपको मुझा जायोंगा अगर मज़े नथर दोनों को तो गोली मार दूंगी चाल सुनागा वाली अरे ऐसे काई से सुना दे पहले कुछ सवाल होंगे कुछ जवाब होंगे उसके बाद आप समझ रही है कि नहीं आए आए इसक से हुसन टकराएंगा नहीं तो सुनने वालों को मज़ा आएंगा थीक है तेरे हर सवाल का जवाब हजार बार दूंगी ज्यादा चड़ेगे तुझको तो तेरा नश्या उतार दूंगी तुबे उडाए शराबी ये पक कजूटा है शराब से तेरा नाता जरा न छूटा है मैंने उड़ाऊं शराबी उमन लेता हूं मगर जान मेरी तुझ पे जान देता हूं शराब अब न पियूँगा ये कसम खाता हूं जो तू कहेंगी करूँगा ले मान जाता हूं शराब अब न पियूँगा ये कसम खाता हूं जो तू कहेंगी करूँगा ले मान जाता हूं सुभा होती ही न पिनी की कसम खाता है शाम होती ही हर एक वादा भूल जाता है सुभा होती ही न पिनी की कसम खाता है शाम होती ही हर एक वादा भूल जाता है सुभा होती ही न पिनी की कसम खाता है शाम होती ही हर एक वादा भूल जाता है बड़ी अच्छी है अंगूर की बेटी जानी इसे पुढ़ा भी जो पीले तो ना मांगे पानी इसे पुढ़ा भी जो पीले तो ना मांगे पानी इसे पी कर तो देख इसमें कितनी दूबी है मैं अकेला का हा दुनिया ही इसमें दूबी है मैं अकेला का हा दुनिया ही इसमें दूबी है मेरे दादा ने भी पी है मेरे बापू ने भी पी अगर है मैंने भी फी ली तो बता क्या आखता की तु डराती है मुझे और मैं डर जाता हूँ जो तू कहेगी करूँगा ले मान जाता हूँ शरम जरा नहीं नादान क्या क्या बकता है शराब बेखे कदमों पे आके गिरता है इसे पता नहीं खाने का और कमाने का फकत ये जानता है रासता मैं खाने का शराब चीज बुरी है बुरी में कहती हूँ क्योंकि मैं रोज शराबी के जुल्म सहती हूँ कभी मोतल कभी थैली में लेके आता है शाम होती ही हरेक वादा भूले जाता है कभी मोतल कभी थैली में लेके आता है शाम होती है अरेक वादा भूले जाता है शराबियों के घरों की अजब कहानी है ना रोटे खाने को घर में ना इनके पानी है शराब पहले पहल में तो मजा देती है ये बना लेती है अपना तो सजा देती ने मा दिल बात मेरी छोड़े दे पीना जालिम जो है दुनिया में तुझे और भी जीना जालिम कभी तु मा कभी बेहनों की कसम खाता है शाम होती ही हरे कुवादा भूले जाता है कभी तु मा कभी बेहनों की कसम खाता है शाम होती ही हरे कुवादा भूले जाता है पूले नादान कहीं काल मुझे छोड़ा है कभी बोतल कभी गिलास मेरा तोड़ा है शुकर करू अभी बोतल गिलास तोड़ा है शराब मैने तेरे सर को नहीं थोड़ा है शराब मैने तेरे सर को नहीं थोड़ा है तो अपनी मस्तु निगाहों से मुझे रोज पिला शराब छोड़ दि तूने मुझे यकीन दिला कभी अपनी कभी मेरी तुख सम खाता है शाम होते ही हर एक वाद भूल जाता है शराब अपनी कभी मेरी तुख सम खाता है शाम होते ही हर एक वाद भूल जाता है शराब अब न पियूंगा ये कसम खाता हूँ जो तू कहेगी करूंगा ले मान जाता हूँ सुबह होते ही न पियूंगा ये कसम खाता है सुबह होते ही न पियूंगा ये कसम खाता हूँ जो तू कहेगी करूंगा ले मान जाता हूँ जब से मुन्नी बाई के मरने की खबर भैली है तब से ना तो मुन्नी बाई ने गोलियां चलाई है और नहीं डाका डाला है मुझे लगता है ये मुन्नी बाई नहीं है फिर को नहीं है मैं मुझे रा करने वाली हूँ हाँ ये सच है कि तुम राम कटोरी हो हमारी सरदार मुन्नी बाई नहीं हो का कहते रहे भरामजादे हमने कहा ना मुन्नी बाई है मुन्नी बाई राम कटोरी नहीं मुन्नी बाई गोली चलाती थी गोली तुम्हारी तरह से गाना नहीं गाती थी पहां लिया तो सुन लो सब लोग हम राम कर्टोरी है मुण्नी बाय नहीं है मुण्नी बाई का प्रेम cicder शंकर तब क्या करऊगी उसे बिमाठ डालूंगी क्योंके मेरे लिए मुण्नी के मकसर से बढ़ कर कुछछ नहीं इंस्पेक्टर शंकर भी नही मुनी बाई तुम जिन्दा हो हाँ अपने दुश्मों से बदला लेने के मुनी बाई का जिन्दा रहना बहुत जुरूरी है देखो मेरा आदमें तुम्हें घेल लिया है अगर तुमने मेरा रास्ता रुका तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूगी हिरा बाई हिरा भवए गजभ हो गया का का वुआ रहे का बंदू गोली उगलने के वाज़ाइग गाना गाने लग गई यह फिर घोडी घांस के बदले में पथर चपाने लग गई नहीं वह मुनी भाई मरी हुए मुनीभाई फेसे जिन्दा हो तो मुन्नी बाई जिन्दा है? आज सच कह रहा हूँ, मैं अपनी आखों से मुन्नी बाई को जिन्दा देख कर क्या रहा हूँ और वो इंस्पेक्टर उसे पकड़ना चाहा लेकिन उसके हाथों से बचके साब निकल गई पोचे उम्मीद नहीं थी के मुन्नी बाई तुम्हारे हाथों से इस तरह निकल जाएगी जैसे हवा पेड़ों को थपड़ मारकर निकल जाती है लेकिन सर देखो पहले मेरी बास सुनो इस वक्त आकुछ शेर सिंग को थाने से जेल की तरफ ले जाए जा रहा है और रास्ता मुन्नी बाई के इलाके से होकर गुजरता है सरदार एक खास खबर है तुम्हारे लिए का खबर है रे सरदार शेर सिंग को थाने से जेल ले जाए जा रहा है आज कुलिस वारे उसे लेकर हमारे बिहड से गुद्रेंगे अब वक्त आ गया रे शेर सिंग का हिसाब अपने कंधों से उतारने का कर दर्दार ओर ही जीप जिसमें शेर सिंग को जेल लेकर जा रहा है वो अदालत नहीं जाएगा बच्वा वो हमरे संग जाएगा चलाओ है MAN ाफ जेकर रहाग ले भीचा बच्वा जाएगा रहाईँ जाएगे जएढ इक 1 जेएग जेजवाे से वेक जाएगा ज Süames प्सिताएगा जैब उसे मत्त पारे वे ढ़रा भीचला अलावेगा बार ओर भारे गीचलास टोच, बन्याख़! शेर सिंग को पुलिस की हिरास्तों से छोड़ा लिया और तुमने कुछ नहीं किया, कही तुम बात पूरी कीजिए सर, अधोरी बात मेरे दिल में काटा बनकर चूपती रहेगी मैंने कह रहा था कही तुम्हें मुन्नी बाई से प्यार तो नहीं हो गया हाँ, मुझे प्यार हो गया है, और भी बहुत कुछ हो गया है, लेकिन मुझे भरोसा कीजिए सर जिस दिन मैंने अपने फर्स के साथ कद्दारी की, उस दिन आपको मेरे मरने के ख़बर मिलेगी तुम, मुन्नी बाई हो हम मुन्नी बाई नहीं शेर सिछी हम तो राम कटोरी हैं वही राम कटोरी बन गये हैं हरेक और एक उपांटेइं हम दोनों मिलकर की तुमने की हस्ति को मिटार हो लेए तो तो साथ जरूर धूंगा पर आप जैसे शरीफ आदमी को बंदू कुठाने पर किसने मजबूर किया अगुमाकाल ने ये मेरा हुकम है आई डाका डालने मैं अकेला जाओंगा मेरे साथ और कोई नहीं जाएगा लेकिन सर्दार रामगर में पुलिस का जबर्दस्त पैरा है आप गए तो मारे जाओगे ऐसा करिए हीरा बाई को भेज़ दीजिए तू ठीक कहता है रे भला मैं क्यों कुट्टे की मोत परूँ जो मेरा हुकम नमा हीरा को सुना दो आप तुम्हारे बापू का हुकम है कि तुम रामगर गाव में आज डाका डालने जाओगी ये बापू तेरे हुकम पर तेरे लिए कई सारे लाशों के धेर लगा दूंगी आज रामगर डाका डालने जरूर जाओगी जलो कि इस विलिस? सब तयारी हो जिए अरे भई नोटंकी की नचनिया आ गई अहाँ हाँ भई देर नहीं होने ही चाहिए समझे क्या बात अजाब आप किसे ढूण रहे हैं डाकू हीरा बाई को अरे डाकू होगा यहां क्या काम यहां नोटंकी होने वाली है अच्छा तो नोटंकी है इन पुलिस वालों से बचने का तो यही रास्ता है चल हीरा दिल मी देख्थी कर नता भी देखा दिल मी देख्थी कर नता में देखा ना देखा मैंने देखा जो लेके चलेगा बिहाद उछे दूगे चुमी हजाद जो लेके चलेगा बिहाद उछे दूगे चुमी हजाद मेरे चानों में बाझे है चान पूरिटी मेरे नाख में लखन्या है चान पूरिटी मेरे चर के जावान को सबाल देखी कितने लोगों का है बुरा हाल देखी कितने लोगों का है बुरा हाल देखी मेरे पावों में पाए है पतिराली की मेरे हासों में मुंद्र है अम्मा लेकिए मेरा घूप दिझी है मेरी साल दिझी मेरे उमर हचो ऑना साल दिझी मेरे उमर हचो ऑना साल दिझी है मंचुरे देखी जी मेरत भी देखा ना देखा मैंने दिहाद जो लेकी चलिगा दिहाद उसे दूगे चुम खजाद जो लेकी चलिगा दिहाद उसे दूगे चुम खजाद दिल्ले में देखी कर दस्ता दिहाद मेरे माथ वे ती बिल्ला है मखनूरी ती मेरे जर्पे जो नर्या है जोड़पूर के मेरा अंगा जवानी से भरपूर है आत आ मेरे तुम उससे क्यो दूर है आत आ मेरे तुम मुझे क्यो दूर है तिली भी देखी कर दस्ता दिखा तिली भी देखी कर दस्ता दिखा न देखा मैने दिहाद जो लेकी चरिगा दिहाद उसे दूगे चुम खजाद मेरी बिटिया रामगड में डाका मारने गई थी कहीं बिहार तो नहीं चली गई थे मैं तुझे छोड़के कहां जाओंगी बापू वो तो पुलिस वाले हादों के पीछे पड़ गयते इसलिए नोटंकी करनी पड़ी अच्छा तो तु नोटंकी करते गई और पुलीस वाले खाली प्याले में तुटू तुटू चम्म जिलाते में रह गए अबे ओ मेरे चम्चे मेरी नाक के गम्चे अबे हाथ पे हाथ रख कर क्यों बैठा है लड़की का शिकार खेर अजे ठाकुर साब मैं एक लेलिके को भेला रहा हूँ अरे फुसला रहा हूँ अपने कमीने बने जो है दिखला रहा हूँ सदार सदार ओ मंगलू फिर आज कमीने पन पे उतर गया है कौन मंगलू रे अरे वही मंगलू तकले ठाकुर का खास चमचा जो आपको एक बार ठाकुर के पास उठा कर ले जाने वाला था अच्छा आज उस दल्ले की ऐसी की तैसी हाँ मैंने बहुत से मा बहनों को कोठे पर बिठाया है नचवाया है मंगलू संहीं ना जाने कितनी मासूम लड़कों को कोटे पर बिठाया है और बाजारों में नच्वाया है मैं कसम खाता हूं आज के बाद मैं किसी मा किसी बेटी को नहीं नच्वाँगा ओरत रागध की भार खाने वाले भड़वे ये तु क्यों भूल गया कि ऑरत एक मा भी है तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगी कभी ने, फुट्टे, हरामी इससे पहले मुहनी भाई मुझे कुछे बार दे, मैं यहांसे भाग जाता हूँ भाग सकता है तो भाग भाग क्या, मेरा चमचा मंगलू मर गया कुंदन गया मंगलू गया चंदन गया अब किसकी बारी है? अब मेरी बारी है, हीरा बाई मैं तेरी जवानी आज तो मैं सारा नशा तेरे परुतारू नहीरा भाई आज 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 कि परुत आज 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 आज? आज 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 आजू को कि अवा नहीरा आज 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 कैश़् आज आज़ी है। यह मैं क्या सोच रहा था। अरय अगपर ? कर सोच रहा है ! मैं जो सोच रहा था बहुत बुरा सोच रहा था मुझे अपनी मौद नजर आ रही है अब मुझे मौद को बुलाने के लिए फिरते नश्रा करना पड़ेगा जो मौत से बचने के लिए नशी का सहारा लेते हैं, वो बे-मौत मरते हैं मैं नहीं मरूँ माइज़। मरेगा साला आठाले का पानिया, बीस रुबाए की जानी आए, कितने जालिम है तेरी जवानी ना मैं रानी हूँ, ना मैं पानी कुद्दे, मैं तेरी मौत के निशानी हूँ मौत नहीं, तु है मलाई, तुने मस्त मस्त नजरो दे, मुझे शराब पिलाई अच्छा, आज तू नशे में है, आज मारूँगी तो तुझे पता भी नी चलेगा कि तू कितनी दर्बनाग मौत मरा है मैं तुझे मारूँगी, मगर होश में मारूँगी क्या, मुन्नी बाई ने कबबर को इसलिए छोड़ा कि वो यह नशे में था मुन्नी बाई का कहाना एक कि कबबर को वोश में मारेगी अरे उसको कहो क्यों होश में ना आये नशे में ही रहे, वो ट्रेन पखड़कर तू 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 भाज़्याए अगर निकल गये तो फिर इंजन बलोज़लो रेल की पट्री पनाथ नाज कुए कि मुनिवाई तू अरे ओ कबबर नहीं तू इंजन है नाहीं तू ट्रेन का डिबबा फिर कहें ट्रेन की पड्री पर भागते अरे मेरा बत चलता तो हवाई जहाज बर क्या उड़ू जाता अरे कम से कम तेरे हाथों से मरने से तो बच जाता मैं तुझे हवाई जास तो नहीं बना सकती कबबर लेकिन हवा में उड़ा जरू सकती हूँ नहीं मुझे मत उड़ा हाँ सुन मेरे बंदूग की गोली की बोली और उड़ जा पहन कर मौत की चोली हाई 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 तुझे मिटा दिया अरे अगबर तेरी हस्ती को मिटा दिया तुझे गोलीएं मार मार के रेल की पट्री पर लटा दिया मुनी बाई मुनी बाई ये मत समयना के तुने कबबर को मार कर बहुत बड़ा स्थीर मार दिया है थाकोर तु किस जमाने में रहता है रे आज तो तो तीर और तलवार की जगे एक एक फॉर्टी सेवन का दमारा है एटम बं का दमारा है मुनी बाई मुझे ऐसा वैसा मत समझ अ मैं एटम बंब हूँ एटम बंब मैं तुझे मारूंगा नहीं भलके सिंदा समीन में तफन कर दूँगा अच्छा यह पत्तर देखा है ठाकोर पहले के पहाड़ी के चोड़ी के सरकतास था तेरी तरह अकड़ा जूटके पिखर गया तू भी मरेगा किसी तरह मरेगा नहीं बिलकुल नहीं हम मरेंगे नहीं और अगर मर भी गए तो फिर जिन्दा हो जाएंगे फिर मर गए फिर जिन्दा हो जायंगे एक बार नहीं दो बार नहीं शाथ बार आये, दुनिया बालो, कान खौल कर दुन लो, आज मैं शाधी करने जा रहा हूँ, लड़की बचपन की और मैं बचपन का, आज मैं आखिनी शाधी करूँगा, और इस शाधी को दुनिया की कोई ताकत नहीं दो मुन्नी बाई मुन्नी बई मेरे मदद करो चकला ठाकूर मेरे छोटी बेंसे जबरदस्ती शाधी कर रहा है चकला ठाकूर आज तेरी शादी नहीं बरबादी होगी बरबादी छुप सकता है तो छुप ले कहां चुपू, है कहां चुपू, है बगले, ओ बगले, ओ बगले, ओ बगले, बगले, अरे मुझे बचा ले, मुनी बहुत बंगर मेरा पीचा कर रही है, कहां चुपू, है कहां चुपू, कहां चुपू, है कहां चुपू, यहां चुपू, यहां चुपू, यहां चुपू काश में चुआ होता तो किसी बिल में घुच जाता खट मलोता तो किसी खाट में घुच जाता पानी होता तो गंदे नाले में बह जाता पर मैं तो कुछ भी नहीं हूँ मैं तो सिर्फ तकला हूँ तकला हूँ मुन्नी भाई आ गई, मेरी मौत आ गई तक्वेर अपर, कहा छुपाए रहे, बाहर भी कल मुन्नी भाई, मेरी माँ, तु जी चाहे मुझे बाहर ले पर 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 के लिए मुझे चोड़ दे, काके मैं शादी कर सकू शादी नहीं, तेरी बर्बादी होगी बर्बादी, आज मैं तुझे वहाँ बेजूगी, यहां से कोई वापन नहीं आया मेरे भाई को माँ डाला, पर कुछ भी कहो, दुनिया में वो सबसे बड़ा कमीना था, मैं अंगूटी हूँ, वो नगीना था मुनि मैनी चाचा को माँ डाला और पुलिस कुछ नहीं कर सकी चिंता मत कर, चीज चाहता है कि मैं कमिशनर के बाद जाओं और सारी बाते उगल दू नहीं बाबू, वह मत जाना, वरना अंदर हो जाओगे तो भी मैं क्या करूँ, किदर जाओं, सारी बाते कमिशनर से कहते करूँ ये लो सर्दार ये कौन सी मुठाई है ने? मिठाई नहीं, मोबाईल है सर्दार बिनातार का टेलिफोन, कमिशनर से जी भर के बाते करो जी भर के? हलो, पोलिस कमिशनर अलजुन सिंग है कमिशनर जी, मैं पगला बोल रहा हूँ देखिए ना, आपके राज में मुन्नी भाई ने मेरे भाई को माँ डाला मेरे साथियों को माँ डाला आप ऐसा करिए के मुन्नी भाई को जल्दी जब पगल लीजिए पेना सुबूत के में कुछ नहीं कर सकता अगर आपके पद सुबूत हो तो कमिशनर जी, सबूत ढूना आपका काम है हम डाकों का नहीं अगर फर्ज करो सबूत नहीं मिलता तो फिर भी मुन्नी भाई को गिरफ़तार कर लीजिए हाँ अगर बगएर सबूत गिरफ़तार करने की अजाज़त होती तो सब से पहले में तुम है और तुम्हारे साथियों को गिरफ़तार करने क्योंकि आज से बारा साल पहले तुमने मुन्नी भाई के बाप का कतल किया उसकी पहन की इज़त लोगी चुर्म का बीच तुम बोते हो और फसल हम से काटने को कहते हो देखो अगर तुम मुन्नी भाई के हाथ हो मरना नहीं चाहते तो अपने सारे जुर्म कुबूल करके अपने आपको पुलिस के हमारे कर दो समझे अई बाप अपुले ये कमिशनर तो बहुत ही गुश्चे में है अब लगता है कि हमारे हर अट्डे पर छापा मारेगा हर आद्मी को इख्तार करेगा उसे पता नहीं हम भी पगले हैं जो दुरुका भेजेगा बेमौत मरा जाएगा बोल कभी हमें पकड़ने के लिए आएगा हमारे काले धंदे पर छापा मारेगा हाँ हाँ मैं मरते तम तक तरह पीछे नहीं छोड़ूगा तु कातिल है मुझीन है मैं तुझे पकड़ कही ताम लूँगा हमसे टकराने का अंजाम जानता है तो याद रखना है तू कोई ने कोई तेरे जुमों के सजाते नहीं जरूर आएगा तो आज मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा जबबर सिंग तेरी इतनी हिम्मत के तु पुलिस वाले पर हाथ उठाए वा मुन्नी बाई वा दाकू होके पुलिस वाले ते हम दर दी क्योंकि ऐसे इमानदार पुलिस ऑफिसर बहुत कम रहे गए रहे और अगर यह भी मर गए तो जनता की आखरी उमीद भी मर जाएगी रहे और मेरी तरह सब दाकू बन जाएगे नही不starter मैं इसे ऐसे मरने नहीं दूगी और तुझे जीने नहीं दूगी मुन्नी बाई अगर तुम मुझे एक राज दे दे तो मैं इसे छोड़ दूगा आजा आजा नीचे उतर मैं तुझे राज देती हूँ रहे आजा मेरे रात की रानी आजा रात की रानी तो रात में आती है मेरे रज्जा और ये दिन है दिन और ये दिन तेरी जिन्दगी का आँखरी दिन होगा सब्सक्राद करते हैं तूम कहां चली मुन्नी बाई, यह मत समझना की, कानून के मदद करके तुम बच जाओ भी अरे बचने की किसको परवा है रे, पर एक बाद बताओ, क्या तुम मुन्नी बाई से बहुत प्यारकरते हो? हाँ, समुंदर की गहराई और आकाश की उचाई से भी ज़्यादा प्यार करता है इतना प्यार करते हो और अपनी मुन्नी भाई को पैचान नहीं सकते हो क्या मतलब? अरे हम मुन्नी भाई नहीं, राम कर तूरी है उसकी हम शकल, वो तो बिचारी कब सी मर चुकी है इसलिए मुन्नी बाई बनकर उसका मकसद पूरा करने की हमने कसम खाई है तुम्ही बताओ, आज के इस दौर में नारी-नारी की काम महीं आएगी, तो कौन काम आएगा? तुम्हें जो करना थतर लिया, अब मैं करूँगा जो मुझे करना है, चलो मेरे साथ आओ यह तुम ठाने के बज़ाए मंदिर में क्यों ले आए? राम पर्डोरी, तुम्हें एक बात याद होगी तुमने मुझसे कहा था कि तुम उझे बहुत प्यार करती है, कहा था था? यह कहा था और अभी अभी तुमने कहा, तुम मुन्नी भाई बन गई हो, और मुन्नी भाई बन के ही जियोगी, कहा था ना? और अब मैंने भी तुम्हारे प्यार को स्विकार कर लिया क्योंकि तुम्हाम कटोरी नहीं, मुन्नी बाई और अब तुम्हें मुन्नी बाई के प्यार का कर्ज भी चुकाना है वो कैसे? शंकर ये तुमने क्या किया? प्यार के लिए अपने फर्स को भूल गये? जबकि तुमने कसम खाई थी, ये फर्स के लिए अपने प्यार को मिटा दो गये शंकर आज मैं बहुत खुशूँगी, धजूगी, कानों में जुंके पहनूँगी और हाटों में सुहाग की चूडियाँ सुहाग की चूडियाँ बाद में, पहले लोहे किस समा थी हिरा भाई, हिरा भाई का आरे भोगुडे, कहा से घोड़ी की तरह भागते आ रहा है सर्दार, सर्दार, मुन्नी भाई ने बुरी खबर सरदार, इंस्पेक्टर शंकर ने बावाणी मंदिर में मुन्नी भाई से शाहदी कर लिया है का? क्या बुरा हुआ? शंकर ने मुन्य भाई के साथ ब्यारा चाली है और उसे सलाकों के पीछे बंड कर दिया है नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता इंस्पेक्टर क्या पागल है जो एक डाकू से शादी करेगा ये खबर मैंने अपने कानों से सुनी है अरे बगली कानों की सुनी का ब्रोसा मत कर जाके अपनी आँखोंसे देख आँखोंसे ठीक है बापू मैं पुलिस टेशन जाके पता लगाती हूं कि रास क्या है लीजे सर, जिस मुझरम के रहे पूरा पुरा पुलिस डेपार्टमेंट परिशान था, वो मुझरम आपके सामने है शाबाद सिस्पेक्टर, मुझे खुशी है कि तुमने मुन्नी भाई को एरेस्ट करके मेरे भरोसे को कायम रखा नहीं सर, मुन्नी भाई को मैं गिराफतार नहीं कर सका, मुन्नी भाई मर चुकी है मुन्नी भाई मर चुकी है? क्या, मुन्नी भाई मर चुकी है? फिर ये कौन है? सर, ये उसकी हमशकल राम कटोरी है अच्छा तो यह मुन्नी भाई नहीं उसकी हमशकर ज्राम कटरी है अरे क्या हुआ बेटी जिंदगी में इसना बड़ा दोका कभी नहीं हुआ जो आज हमारे साथ हुआ है कैसा दोका बेटी क्या भैज ने बीन बजाना शुरू कर दिया बंदर ने मदारी को नचाना शुरू कर दिया यही बापू नचाया तो हमको उस नचनिया ने उंगली के इशारे पर है मुन्नी भाई के मर्दे के बाद खुद मुन्नी भाई बन बैठी और शंकर से ब्याभी नचा लिया अरे हाँ मुझे पहली शक्ता राम गुटोरी मुन्नी भाई है नहीं तो चंदन जैसा आदमी बिना मारे खुद मारी नहीं सकता अब तुछ जा राम गुटोरी के हाद में मौत का कटोरा दे दे जा मगर वो पुलिस की हिरासत में ये बापो सदार सदार मुन्नी भाई पुलिस की हिरासत से भाग गई अच्छा सुल्या बेटी तेरा काम हो गया मेरी तोल में तक पीज चाप गई आज उसे मारूंगी या मर जाओंगी आखरी हाद से गुजर जाओंगी मुन्नी भाई बाहर निकल मुन्नी भाई मुन्नी भाई आज मैं तेरी चेहरे से मुन्नी भाई कर नगा भाटाने आई हूं रामकोटोरी तुझ को तेरी अवकाद बताने आई हूं रामकोटोरी बाहर निकल रामकोटोरी बता बता ये खेल तुने क्यों कहला क्यों रांको तुरी होकर शंकर के नाम का सिंदूर अपने माल में भरा शंकर मेरा है और मेरा ही रहेगा शंकर मर सकता है बगर तेरे प्यार को पबुल कभी नहीं कर सकता फिर काहे उसके प्यार में पागल और दिवानी बनी फिट दियर है इसलिए आज जिंदगी और मौत का फैसला होकर ही रहेगा हम दोनों में से एक को जीना होगा और एक को मरना पड़ेगा राम कटोरी अरे चाल हर्ट जादा फड़ फड़ाएगी तो तेरे पर काट लूगी मारूंगी बाद में पहले तेरी कबर खोदूगी कबर तो मैं तेरी खोदूँगी राम कटोरी तू नहीं दोके से मेरे शंकर को छीन लिया मुझसे मैं ये जमीर तुछ में तंग करूँगी और भयानक से भयानक मौत मार कर सारी दुनिया को तंग करूँगी राम कटोरी एक बार मार खाके भी तेरी अकड चुकाने लगी नहीं तेरी खोपड़ी की घंटी बजी नहीं अरे आज इस मौत के खेल को खाद मैं करके रहूंगी अरे दोटे टेरी नहीं इव हरो हाँ एट एब आगा हुआ एल, एप ए हुआ topic हाँ, हँआ एफ है कुछोम हर हुआ। मिडस нашей के वा हुआ देख जि कतम हुआ य कर दो हुआं regardless जंकर तो नहीं मिला, यह प्यार को तलाज करते-कर के मौत मिल गई नहीं रभेटी, तु उ मुझे छोड कर नहीं जा सकती एक-एक करके मेरे सारे सारे टूट गे अब तेरे इसबाब की आद तु कॉल साब देगा पापो? नहीं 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 रहा बेटीनी मुझे छोड़ के मच्छा मुली भाई तुने मेरी पेटी को भरा है उसका प्यार चीना है मैं तेरे से तेरा प्यार चीन रूगा अरे आंसू पोचले मेरे पगले डाकू और शराब की जगा खून पीने की तैयारी का लिए अजा अगर वो इंस्पेक्टर ने डाकू से शादी की है इसका मतलब वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं अब तु देखना पगला डाकू अब उन दोनों का प्यारियूं की जान का दुश्वन बन जाएगा आओ शंकर जिंग आओ ये सन्ना टबरा वीरा न तुम्हारा स्वागत करता है कौन हो तुम? मैं हूँ डाकू महाकाल जिसमें पगला डाकू के साथ मिलकरे जाल बिचाया तो मुन्नी बाई कहा है? आएगी शंकर जिंग मुन्नी बाई भी आएगी जैसे ही तेरे नाम की चिठ्ठे, उसे मिल जाएगी तिली मिलार्ड़ीं, झिली मिलार्थीं और बलखाती आएगी इतना याद रख महाकाल तुने मुन्नी बाई को नहीं अपनी मौत को बुलाया है क्या कबल लाये बच्वा मुन्नी बाई ये चिठी लाया हूँ मुन्नी बाई तेरे इंस्पेक्टर संकर मेरे कब्जे में है अगर उसको बचाना चाहती है तो हकेली काली पहाड़ी पर चली आओ तुम्हारा पगला टाप है आगई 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 कुनी बाई आगई चिठी मिलते ही, चीक्टी चिलाते ही, आगई, आगई पगला टाको, शंकर कहों है, शंकर को आजाद करते है नहीं तो बिजली बढ़कर कर चुँगी, बादल बढ़कर बढ़ सुगी तु ना बिजली है, ना बादल, तु तो सरफ एक छोटी सी राम करटोरी है जो डाकू का पहन के चोला चलिये पगले डाकू के मोद का उठाने दोला पालो किसीने फट जाएंगे ये पत्थर ये पत्थर का फ़न बढ़ कर तेरे बदन से लिपट जाएंगे मुनी ओ मुनी जरा सुराइडर गर्दर उठा और देख चारो तरफ तू तू मोद के पंजे में भग चुगी है अग्या ना पंटा चारा अरे तू तो हमरे लिए चारा है चारा वो बेचारा शेर सिंग जब तुम्हें बचाने आएगा ना तो उसका नाता की धर की मौट से जोड़ा जाएगा महाकाल तू समय किसी ने पवोजारी लब खोड़ा है जिसे अगर खोड़ा ना गया तेरा नाता मौट से जोड़ा ना गया तो दुनिया को तू आग लगा देगा इसलिए पगला डाको के साथ तुझे भी उड़ाऊंगी और ये तैह हैं कि तुम दोनों के अर्थी चार चार कामदों पे उठाऊंगी अच्छा इंस्पेंटर शंकर की मौट का दुखड़ा कोई नया बखड़ा खड़ा न कर दे इसलिए वो बंदूग जमीन पर फेंग दे और तेरा मुखड़ा उधर मोड़ दे जा तेरा यार बंदूग की नाली पर मौथ की गाली सुनने के लिए खड़ाए उधर मोड़ तुम मेरे ले होसला मत छोड़ना लडो खूब लडो अपना पूरा बदला लो तुम मेरी परवा मत करना तकला माहकाल मैं हार गई थे लेकिन एक शब पर मेरे शंकर को छोड़ दो मुनि बाई के शंकर को छोड़ दो अगर अपने शंकल को बचाना चाहते हो तो जूम और हमरे बैरोक को चूम छेर सिंग अपनी बेहन की मौत का घम सीने में लेकर पाड़ों से सर तक्राता रहा है बिर्आने में मेरा नाम लेकर चिलाता रहा मगर तेरे हाथ कुछ उना लगा जो कि मैं छलावा हूं छलावा जो मरने के लिए मरघट तक तो पहुंच जाता है लेकिन माथ दोखा दे कर वापस आ जाता है हाँ मैं वापस आ गया हूं तेरी तलाश को खतम करने के लिए अगर जिन्दा जलने का शौखत मुझ से मिलने काली पाहडी पर आजा आज आप काली पाहडी पर तेरा दुश्मन महाकाल शिर्जिंग महाकाल यही मेरी बेहन की चीके घूंजी थी और आज यही तू अपने जिंदगी की आखरिस्ता से लेगाओ अरे माथ का तंदूर बंकर दहकने वाले अपनी ताकत के नशे में बहकने वाले अच्छा हो अच्छा हो तू यहा आ गया तूने मेरा जीना हराम कर दिया था आज मैं तुझे माथ का घुलाम बना कर मार दूँगा और तेरी दहशत का डर अपने सर से उतार दूँगा बहुत बक्वा सुनली तेरी अब मैं भी तुझे इस तरह मारूंगा जिस तरह बारूद पहाड के चीतड़े उड़ा देता है मैं बारूद से बरा मर्दूद हूँ मुझ मैं सूरज से ज्यादा घर्मी है जब तक दूर था तब तक जिन्दा था मगर आज तुझे चला कर राक कर दूँगा आस्मान के सिने में छेद कर दूँगा छेद तो मैं तेरे अंदर इतने कर दूँगा कि लोग तुझे टूटी में चलनी समझ कर तूटे मारेंगे ठूँगा तूँगा झाल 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 झाल